ऐसे यौर भी वीडियोस के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकोन को दवाना बिल्कुल मत बूँदा परदीब जी आउट परदीब जी पहलिन की तरफ जाते हुए खाता ही नहीं खुला उनका तो परदीब जी का फेल्डर नेम के अच्पकरने वाला भाई मदन बहुत अच्छे फिल्डर है मदन किरन भाई और यह उटा दिया है फिल्डर नीचे और यह आउट बहुत अच्छी फिल्डिंग अच्छी बॉलिंग संद्री जोत कुर की अगली गयन कमले जी की सामने है एमंद भाई और यह उटा दिया बॉल है हवा में नीचे फिल्डर मौजूद है और यह आउट बहुत संदर केज पकड़ा है कमले जी ने बहुत अच्छी बॉलिंग किये बहुत अच्छी फिल्डिंग और वेटिंग और बॉलिंग बहुत अच्छी चल रही है एक आउर की समाप्ती पर के लिए भी तरस रहे है अगली गेंद कमले जी की सामने सर्वन भाई वो उटा ना चाहते थे मगर वाल में सोच चुगी अगर कमले जी फालना की तरफ से इनामों की बारिश हो रही है अगर कमले जी हैट्रिक ले ले लेते हैं गजराज एडम गिलकेश की तरह कीपिंग कर रहे हैं जी फालना की तरफ से सामने बैटिंग लिए संतोस और बैट और बॉल का कोई संप्रक नहीं और बहुत बड़ी अपेल और एमपार का इशारा आउट आउट शंतो जी आउट जी माराज की जए कमले जी बोलिंग लाइन अपर सामने गन पर और यह कोल एसा लग जा है के तो क्योंकि तो कैलाश परनुत नहीं बिराज मारत है जो क्या सब्सक्राइब ने वैसे बॉलिक डाल रहे हैं कमलेट जी आपको हैंट्रिक का अभी भी चांस है तो सयोग राशी के लाबर्दी हुआ है उटा जुए अजिन निचे है कि एक बादी बड़ा जटका लगता हुआ रोग्स्टर फालना को रवी के रूप में अ जो है कि सयोग राशी लाबर्द सयोग राशी के जो लाबर्ती थे जो बाकी रह गयते और अभी अभी एक और गोश्टना आई है जोगा राम जी लाला राम जी बालवाल चोचोडी आल डॉंबिवली लक्ष्मी बीटी सेंटर डॉंबिवली इन्होंने अभी अभी अच्छी गेंद बिट किया बैट्समेन को कोई रन नहीं अच्छी गेंद इस बार अपिल की है एमपर पर उसका कोई असर नहीं अगली गेंद कमलेश की उठाना जाते थे पूरी तरह बीट हुए कोई दिकत नहीं सिक्ष्टी नाइन अच्छी नाइन अच्छी नाइन अच्छी अच्छी नहीं चोड़ेंगे जसराज का कैच पकड़ने का जो स्टाइल है ऐसे यौर भी वीडियोस के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकोन को दवाना बिलकुल मत बुलना